नमस्कार मैं हूँ दिवर बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 12 जून दिन बुद्वार कवेक्यों बने से पहले एक नजर सुर्खियों पर राजिक इंजिनियरिंग कॉलेजों में नामंकन की बरही अंधनती थी अब फोन, वाट्चप और एमेल के जरीए दर्ज करवा सकेंगे अपने शुकायत एक महिने तक बिहार के जिले में रोजगर सिवीर का हो रहा है ओज़र बिहार महिला क्रिकेट स्टेडियम के लिए जैन प्रिक्रिया हुई सुरू अवैद खनन करने वालों को विज़स सिन्हा ने दी चेतावनी आज T20 वर्ल्ड कप में भारत और अमेरिका के बीच होगा मुकाबला अब चले वर्दन अब तक के 25 परिकवर क्यों विस्तार से उत्तर प्रदेश के SGPGI में निकली भरती उत्तर प्रदिस में संजय गांधी पोष्ट ग्रेजवेट इंस्टिटूट ओफ मेडिकल साइंस यानी SGPGI लखनो द्वारा नर्सिंग ऑफिसर इस्टेनो ग्राफर तकनीसियान समेत कई पदों पर भरती निकाली गई है ये भरती कुल 419 पदों पर आई है ये भरती प्रक्री 8 जून से सुरू है और 25 जून दोजार 24 तक रहेगी उमिद्वारिस के आधिकारिक वेबसाइट से पीजी आई ms.org.in पर जाक राविदन कर सकते हैं इस भरती में आरक्षत उमिद्वारों के छूट का भी प्राबधान है भरती से संबंदित 60 और अधिक जानकारी के लिए आप इसके अधिस सूजन और अधिकारिक वेबसाइट को देख सकते हैं राजिके इंजिनियरिंग कॉलेजों में नावंकर की बरही अंतमते थी राजिके 38 इंजिनियरिंग कॉलेजों में नावंकर के लिए पंजियन के अंतन तेथी 10 जून थी जिसे बरहा कर 20 जून कर दिया गया है आपको बता दी कि 13,675 सीटों पर 7,2,24,25 में बचों का दाखिला लिया जाएगा प्रदेश के दिक्तर इंजिनियरिंग कॉलेजों में 360 के करीब में सीटे निर्धारित की गई है कॉलेजों में बरही हुई तिथी को लेकर अधिसूजना BCECB द्वारा जारी की गई है वही आविदन फॉर्म में सुधार के लिए अंतन तारिक 20 से 30 जून है अब फोन, वाट्चेप और इमेल के जरिये दर्ज करवा सकेंगे अपने शिकायत अब रदेश के सभी थानों में लोग फोन, वाट्चेप और इमेल के जरिये भी अपने शिकायत दर्ज करवा सकेंगे दोगों को ये सुधा इसी साल के अंत तक मिलनी शुरू हो जाएगी पुलिस मुख्याले द्वारा बताया गया है कि पिछले एक साल में राजी के सभी थानों में सीसी टी एनस की अस्थापना कर दी गई है जिसे अब ऑनलाइन नियाएक विवस्ता आईसी आईस से जोड़ा जा रहा है साथ ही ये सभी पुलिस पदादिकारी नियायाल है जिल वो फोरंसिक प्रयोग साला से जोड़े जाएंगे एडीजी जेस गंगवार ने बताया है कि प्रसक्षन के बाद नागरिकों को विभिन सेवाएं ऑनलाइन मिल सकेंगे और अनुसंधान यायाल है जेल आदी के कारे भी ऑनलाइन हो सकेंगे सीसी टी एनस की मदद से ऑनलाइन एफाईयार सहित नौ सिवाई ऑनलाइन उपलब्ध होंगी इसके तहट समबंधित पुलिस स्टेशन में फोन, वाटसेप, इमेल से सिकायत दर्ज करना सिकायतों के सिती प्राप्त करना, एफाईयर की प्रती प्राप्त करना, गिरफतार व्यक्तियों की जानकारी प्राप्त करना, लापता एवं अपहरन व्यक्तियों की जानकारी प्राप्त करना, आदी के लिए अनरोद करना और नागरिकों का विभिन, फॉर्म डाउनोड कर और क्या नहीं करना चाहिए इसकी जानकारी IPID बिहार ने सेर की है यदि रसोई घर फूस का है तो उसकी दिवार पर मिट्टी का लेप चरहाए और रसोई घर की छट को ऊची रखें गर्मी के दिनों में दिन का खाना 9 बजे से पहले और रात का खाना साम के 6 बजे के बाद ही खाना बनाते समय सूती कपरे ही पहने आग बुझाने के लिए पास में परियाप्त पानी और बालू या मिट्टी रखें बचों को जलने वाली चीजे जैसे दिया लाल टेन मुंबती आदे से दू रखें पर या तेवार या किसी साधी समारों में टेंट लगे है तो बिज पर या वाले ने सिती में हैल्पलाइन नमबर 06122294204 या 205 और टॉल फिली नमबर एक सूने साथ सूने पर संपर्क कर सकते हैं पोर्टल परिमारजन प्लस में सुधार के लिए जुरेंगी कई नई सुधाएं पोर्टल परिमारजन प्लस में जल्दी ऑनलाइन डिजिटलाइजड जमाबंदी में सुधार के लिए कई नई सुधाएं जोरी जाने वाली हैं आपको बता दें कि अब इस पोर्टल पर केवल पुरानी ओनलाइन जमाबंदी में ही सुधार किया जा रहा है, हालांकि आने वाले दिनों में इस पोर्टल के माध्यम से जमाबंदी के सभी तूटियों में सुधार किया जाएगा, साथ ही यदि किसी मौजा के जमाबंदी किस इसरी दूसरे मौजा में दर्ज हुई है तो उसमें भी सुधार किया जाएगा विभागी मंत्री डॉक्टर दिलीब कुमार जैसवाल ने बताया कि मूल जमाबंदी पंजी में जमाबंदी कायम है लेकिन उसका डिजिटल आइडियसर नहीं हो पाया है या मूल जमाबंदी प पटना से पहुंचेंगे दिली जल्द बुले ट्रेन चलाने की प्रक्रिया होगी सुरू प्रदेश से कई लोग दिली और बंगाल की तरफ जाते हैं अधितर लोगों की यात्रा का ट्रेन सबसे सस्ता और बढ़िया माध्यम है लेकिन यदि दूरी लंबी हो तो कई बार ल असल 17 घंटे के सफ़र को तीन घंटे करने के लिए बुले ट्रेन चलाई जाएगी बुले ट्रेन का ये रूट एहमदाबाद मुमबई दिली और हावरा के बीच होगा दिली हावरा के बीच चलने वाली ये बुले ट्रेन वकसर आरा पटना और गया होते हुए गुजरेग बिहार में बुलेट ट्रेन को दोर आने के लिए अलीवेटिद ट्रैक का निर्मान किया जाएगा इसके निर्मान का रूट भी तै किया जा चुका है जल्द ही इसके लिए जमिना धिक्रहन का कारे किया जाएगा ट्रैक निर्मान 2026 में सुरु होगा और 2030 तक इसके पूरा होने की उमीद है बिहार महिला क्रिकेट टीम के लिए चैन प्रक्रिया होई सुरू पटना में इसी साल BCCI ने रंजी ट्रॉफी के कुछ मैचों का आयोजन किया था बिहार में क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए सुरू होई इस पहल के तहट इसी करी में बिहार विमन्स क्रिकेट टीम का चैन किया जा रहा है ये चैन प्रक्रिया जमूई में होगी इसमें बिहार महिला क्रिकेट टीम के अंडर 19 और सीनियर टीम का चैन होगा ये प्रक्रिया 11 जुन से शुरू हो चुकी है अध्यक्ष मनोज कुमार सिंग ने जानकारी दी है कि अंडर 19 टीमों के चैन प्रक्रिया को संपन करने के बाद जिला क्रिकेट असोसियेशन के द्वारा बिहार सीनियर विमन्स क्रिकेट टीम का भी चैन होगा बिहार टीम में उ रोजगार सिवीर का आयोजन होने वाला है इस रोजगार मेले में कुल 1200 युवाओं को रोजगार दिया जाएगा रोजगार मेला 12 जून से सुरू होकर 12 जुलाई तक रहेगा इसमें चैनित युवाओं को 15,000 रुपए से लेकर 27,000 रुपए तक का वेतन दिया जाएगा इ इस रोजगार सिवीर से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप प्रखंड कारियाले परिसर से संपर्ग कर सकते हैं। जिलों को अवंटित हुए जमीन सर्वे के लिए संबीदा कर्मी, सर्वे के लिए 10101 कर्मी संबीदा पर राजस वेवं भूमी सुधार विभाग द्वारा जिलों को अवंटित किये गए हैं। इसी महीने में चौथे हफते से चैनित कर्मियों को 15 दिनों का प्रस्वेक्षन दिया जाएगा। फिर जुलाई महीने से प्रस्वेक्षत हुए सभी कर्मी, सभी जिलों के जमीन के सर्वे का कारण सुरू करेंगे। आपको बता दे कि चौणाप के कारण इर्ग कर्मियों के तैनाती में देरी हुई है। अस्पताल की किसी सर्वेक्षन के लिए आपसे जियस्टी की हो रही है डिमांड तो जाने ये बात है। कि आपने अस्पताल के किसी सर्वेक्षन के लिए जियस्टी दिया है। यदि हाँ तो आपको इस खबर को जानना बेहरी जरूरी है। यदि नहीं तो भवसे के लिए ये खबर आपके काम की हो सकती है। दरसल आपको पता होना चाहिए कि अस्पताल के सभी सर्विस के लिए जियस्टी नहीं देना होता है। आपको बता दे कि डॉक्टर डागनोस्टिक ट्रीट्मेंट एंड केर पर किसी तरह की जियस्टी नहीं लगती है। वही अस्पताल के रूम में और दवाओं पर किवल 5 प्रदिसत तक ही जियस्टी देनी होती है। रूम के सर्विस को लेकर भी तभी जीस्टी भड़ना होता है जब रूम रेंट 5,000 रुपे से जादा का हो। परीक्षद धांदली मामले में यहां कर सकते हैं सिकायत। कई बार परिक्षद धांदली के मामले देखने को मिलते हैं। परिक्षा में धांदली को लेकर इन दिनों लगतार चर्चा देखने को मिल नहीं है। परिक्षा धांदली से लाखो बच्चों का भवश से अधर में चला जाता है। कई बच्चे तो ना जाने कितनी मुश्किलों से और कितनी मेहनत करने के बाद परिक्षा देने आते हैं ऐसे में यदि परिक्षा धांदली के खबर सामने आ जाए तो ये काफी निरासा जनक हो जाता है ऐसे में यदि आपने भी किसी संस्था में अडमिसन के लिए entrance exam को लेकर परिक्षा दिये हैं और अगर परिक्षा में धान्दली हो जाती है तो परिक्षा के लिए भरे गए form के पैसे भी बेकार चले जाते हैं लेकिन आपको बता दे कि आप इन पैसों को वापस पाने के हगदार है इसके लिए आप भोक्ता अधिलियम के दहित केस दायर कर सकते हैं वहीं इस्टेट लेवल के किसी परिक्षा में ऐसा होता है तो आप अपने राजे के मुख्यमंत्री हैर्पलाइन पर कॉल या ऐसे जुरे पोर्टल के माधियम से सिकायत कर सकते हैं अवैद खनन करने वालों को विजड़ सिनहा ने दी चेतावनी बालू माफियाओं को एक बार फिर से बिहार के उप्मुखे मन्त्री वखानव भूतत्व विभाक के मन्त्री विजड़ कुमार सिनहा ने चेतावनी दी है नियम के साथ काम करने वालों को जो तंत्र परिशान करती है उनसे सक्ती के साथ तिम्टा जाएगा आगे उन्होंने कहा कि ऐसे लोगों को जो अवैद खनन में लिप्ट हैं और उन्हें प्रसरेद देते हैं वे कितने भी उचे पत पर क्यों ना हो वे बक्से नहीं जाएंगे प्रदेश के दुधारू पसुओं का होगा बीमा राजसरकार प्रदेश के दुधारू पसुओं जैसे गाय और भैस का बीमा करवाने की तैयारी कर रही है इस वितिये वर्स में 11,100 दुधारू पसुओं के बीमा का लक्षु रखा गया है पसू मतंसे संसाधन विभाग द्वारा, इस महिने दिक के अंति तक योजना के स्विकर्थी मिल जाएगी पसू पालकों को इस योजना के प्रीमियम का 25 प्रतीशत, यानि 525 रुपे प्रती दुधारु पसू देना होगा और सरकार इसका 75 प्रदिसत पसुपालकों को देगी एक पसुपालक अधिक्तम 4 पसुओं का बीमा करवा सकेंगे वही पसुओं की किसी डोग, बिमारी, घटना या किसी आपदा में मृत्यू हो जाती है तो सरकार इस पर 60,000 रुपै तक की रासी देगी जहीर से सुनाक्षी की साधी वाली खबरों पर सतरुग निस सिनहा का बयान आया सामने सुनाक्षी सिनहा इन दिनों अपने बॉइफ्रेंट से साधी को लेकर चर्चा में है कहा जा रहा है कि वे 23 जून को जहीर इकबाल से साधी कर सकती है इस इंटर्व्यू के दौरान सुनाक्षी ने अपने साधी को लेकर बताया है कि मुझसे ये सवाल हर समय पूछा जाता है अब तो ये कान में जाता है और दूसरे कान से निकल जाता है सबसे पहले तो इससे किसी को लेना देना नहीं होना चाहिए दूसरी बार कि ये मेरी चॉइस है तो पता नहीं लोगों को इतनी चिंता क्यों होती है वही सतरुगन सिन्हा ने साधी की खबर को लेकर कहा कि उन्हें भी बस इतना ही पता है जितना मीरिया को पता है जब सुनाक्षिस इन्हां उन्हें बताएंगी तो वो अपने पत्नी के साथ आसरवाद देने पहुंचेंगे बिहार के इंजलों में लोग को लेकर रेड अलर्ट हुआ जारी बिहार में लोग हीट वेप से काफी परिशान अजरा रहे हैं फिलहाल 14 जून तक गर्मी से राहत मिलने की कोई संभावना नहीं है हालांकि 15 और 16 जून को मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है बिहार में आज बकसर, भोषपूर और अंगाबाद, नवादा, नालंदा, सिवान और अर्वल के जिलों में कुछ अस्थानों पर लू को लेकर रेड अलर्ट जारी किया गया है वहीं पटना गया सारन रोतास, सिकपूरा, गोपालकंज और वैसाली में कुछ जगों पर लू को लेकर औरेंज अलर्ट जारी किया गया है सुप्रीम कोट ने नीट की परिक्षा को रद करने से खिया इनकार नीट पेपर ली का मामला सुप्रीम कोट तक पहुँच गया था जिस पर अब सुप्रीम कोट का फैसला सामने आया है अदालत ने अपने फैसले में साफ तोर पर कहा है कि नीट परिक्षाद होजा 24 रद नहीं होगी और नाहीं नीट काउंसिलिंग रुकेगी हालांकि इस मामले में अदालत ने अंटिये से जवाब मांगा है साथ ही अदालत ने कहा है कि हम अंटिये की दलील भी सुनना चाहेंगे आपको बता दे कि जस्टिस विग्रम नात और हसन उद्दीन अमानुला की अवकास कालिन पीट इस मामले के सुनवाई कर रही है गर्मी के दिनों में करी धूप में निकलने से पहले इन बातों का रखे खयाल बेहार में दिनों जुलसा देने वाली गर्मी में करी धूप से बचना बेहादी जरूरी है लेकिन यदि आप तेज धूप में भी निकल रहे हैं तो उस वक्त कुछ बातों को ध्यान में रखना जरूरी है IPID ने भी इसकी जानकारे सेर की है जिसमें बताय गया है कि अस्थानिय मौसम समाचार पर ध्यान दे परियाप्त मातरा में ठंडा पानी पीए यदि प्यास नहीं भी लगी है तो थोड़ी थोड़ी देर पर पानी तो रानी निम्बू पानी चाच आदी का सिवन करते रहें नंगे पैर बाहर ना निकलें गर्मे से रहात पाने के लिए हाथ पंखा साथ में रखें काम के बीच में थोड़ी थोड़ी देर पर ब्रेक लेते रहें हलके रंग के धीले और सूती कपरे पहने घर से बाहा निकलते समय छत्री या टोपी का या खुद को धकने के लिए किसी कपरे का इस्तिमाल जरूर करें यह टेल ने अपने 395 रुपे वाले प्लान की बरहाई वैलिडिटी भारती एटेल ने अपने वैलिडिटी प्लान को लेकर घोसना की है इसने आधिकारिक तोर पर कहा है कि वो अपने 395 रुपे वाले प्लान की वैलिडिटी बरहा रहा है आपको बता दे कि इस प्लान को नहीं लाए गया था और इसकी वैलिडिटी 56 दिन की थी लेकिन आब इसी कीमत में यूजर्स को इसका लाब 70 दिन तक जिया जाएगा आपको बता दे कि अटेल का ये प्लैन जीयो के 395 रुपय वाले प्लैन को टकर देता है जीयो के इस प्लैन में 84 दिनों की वैलिडिटी मिल इसल कॉलेज में अडमिसन लेने वाले बच्चों के लिए दो सत्र चलाये जाएंगे इससे बच्चे अब साल में दो बार कॉलेज में अडमिसन ले सकेंगे ऐसे में जो बच्चे पहले सत्र में कॉलेज में नावंकल लेने से चूक गये थे वे दूसरे सत्र में अडमिसन चलते हैं इसी तरज पर अब UGC ने भी भारत के अने विस्व विद्याले में इस तरह के प्रावधान को मंचूरी दे दी है सरक परिवहन वर राजमार्ग मंत्री वर नितिन गटकरी से बिहार को है बरियुमीद है एक बार फिर से मोदी मंत्री मंडल में सरक परिवहन वर राजमार्ग मंत्राले की जिम्मेदारी नितिन गटकरी को सौपी गई है इस जिम्मेदारी के साथ है इस बार नितिन गटकरी के उपर बिहार के उन एक्सप्रेस वे की भी जिम्मेदारी है जो लंबे समय से प्रस्तावत है भारत माला स्रिंखला के तैट बनने वाले इस एक्सप्रेसवे में कई जगों पर अभी तक जमिन अधिक रहन के भी प्रग्रिया पूरी नहीं हो पाई है वहीं कई एक्सप्रेसवे तो ऐसे है जिन्हें लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है इसके लावे पुर्वांचल एक्सप्रेसवे को भागल पुर्दक विस्तार दिये जाने के लिए एक सहमती बने एक साल से भी अधिक समय हो चुके हैं लेकिन अभी तक ये मामला भी गेक्ट का हुआ है जिसको लेकर केंद्र के सरक परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री निदिन गड़करी से काफी उम्वीदे हैं तेजस्वी यादम ने ने नायंद्र मोधी को बताया सबसे कमजोर प्रधान मंत्री होंगे साबित तिजस्वी आदम ने नेंद्र मोदी के प्रधान मंत्री बनने पर प्रतिक्रिया देते वे कहा है कि नेंद्र मोदी इस बार सबसे कमजोर प्रधान मंत्री साबित होंगे इस बार में पक्षु बहुत मजबूत है आगे मोदी मंत्री मंदल की बात करते हुए उन्होंने कहा कि इस बार एक भी मुस्लिम समात से मंत्री नहीं बना गया ये ठीक नहीं है, सब को साथ लेकर चलना चाहिए मंत्री मंदल में भी सभी वर्ग की नुमाइंदिगी होनी चाहिए बागमती नदी में नहाने गया तीन युवकों की डूबने से मौत सीधा मरी के अक्ता गाउं में वाजपई टोला के नजदीक बागमती नदी में मंगल वार को एक युवक और तीन किसोर असनान करने गया थे इस दोरान खबर लिखे जाने तक तीन लोगों की मौत और एक किसोर के लापता होने की खबर सामने आए अस्थानी गोता खोरों ने डूबे हुवे युवक और किसोर को पाने से निकाला घटना के सूचना मिलते ही सीओ कृस्न प्रताप सेंग थाना ध्यक्ष विस्नु देव कुमार पुलिस बल के साथ घटना असर पड़ाएं इस दोरांड SDRF की टीम भी बुलाई गई इस घटना के बाद से इपनितकों के परिवार में मातम का महौल है इन सभी के सबों को सदर स्पताल में पोस्ट मार्टम के लिए भेजा गया है आज T20 वर्ल्ड कप में भारत और अमेरिका के बीच होगा मुकाबला आज ICC T20 विस्वक अब 2024 में भारत और अमेरिका के बीच मुकाबला देहने को मिलने वाला है ये मुकाबला भारतिय समय के मुताबिक रात के 8 बजे निव यॉर्क के नासाउ काउंट इंटरनेसनल क्रिकेट इस्टेरिया में होने वाली है आज दोनों में से जो टीम मुकाबला जीतेगी वो सूपर 8 के लिए क्वालिफाई हो जाएगी टीम इंडिया निव यॉर्क की मुस्किल पीच पर अपने टीम सेयोजन के लिए विचार कर रहा है जिसमें रविंदर जडेजा टीम से बाहर हो सकते हैं और कुलदीप यादब टीम में सामल हो सकते हैं इसके लावे यससवी जैसवाल को अलाउंडर के तौर पर सामल किया जा सकता है कई कानों से दर्ज है भारत की तहास में आज की तारीख आज के दिन वर्ष 1998 में भारत और पाकस्तान को परमानु परेक्षन के कारण जी एट के देशों द्वारा रिन नहीं देने का नर्णय लिया गया था आज के दिन वर्ष 2001 में सीमा मुद्दे पर भारत बांगलादेश वारता शुरू होई थी आज के दिन वर्ष 2008 में प्रख्याद फिल्म निदेश अक्मिरिनाल सेन को दसवे ओसियाना सीने फिल्म समारों में प्रस्कृत किया गया था आज के दिन वर्ष 2016 में साइना नहवाल ने दूसरी बार उस्ट्रेलिया उपन करताब जीता था आज के दिन वर्ष 1997 में हिंदी की जानी मानिक अथाकार और उपन्यासकार गितांजली स्री का जन्म हुआ था आपके हिसाब से आज की मैच में इंडिया की तरब से किस खिलारी का प्रजरसन सबसे अच्छा रहेगा आज की वाइरल खबर में हम बात करेंगे बियसनल के वाइरल हो रहे इस नोटिस के बारे में इन दिनों कई बियसनल ग्रांगों को कधित तौर पर एक नोटिस मिल रहा है जिसमें दावा किया गया है कि ग्रांगों का केवाई से ट्राई द्वारा निलंबित कर दिया गया है और सिम कार्ड 24 गंटे के भीतर ब्लॉक कर दिये जाएंगे लेकिन आपको बता दे कि सोचल मीडिया पर वाइरल हो रही है ये खबर पूरी तरह से फरजी है वाइरल हो रहे इस तरह के नोटेस से साफधान नहीं बिसनल द्वारा ऐसे कोई भी नोटेस नहीं बेजी गई है ये खबर पूरी तरह से फरजी है पि-आई-बी फैक्ट चेक ने भी इस खबर को पोस्ट किया जाए से पूरी तरह से फरजी बताया है हम प्रती दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC बिहार पुलिस दरोगा समेथ सवाल पूछेंगे पूछेंगे पांच सवालों में आपने कितना सहीं उतर दिया है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं तो हमारा पहला सवाल है हाली में विस्व हसी दिवस कब मनाया गया है आप्शन A है 3 माई, आप्शन B है 5 माई, आप्शन C है 4 माई, आप्शन D है 6 माई, इसका सहीं उतर है 5 माई हाली में हारवर्ट करकरम सुरू करने वाला भारत का पहला विस्विद्याल है कौन सा बना है Option A है लखनो यूनिवर्सिटी Option B है लवली प्रोफेस्नल यूनिवर्सिटी Option C है चंडिगर यूनिवर्सिटी Option D है अलिगर मुस्लिम यूनिवर्सिटी इसका सही उतर है चंडिगर यूनिवर्सिटी हाले में पेंसन विभाग ने सरकारी सेवा निवरत लोगों के लिए कौन सा पोर्टल लॉंच किया है option नहीं है उद्या पोर्टल option B है सहयोग पोर्टल option C है भविसे पोर्टल option D है अपना साथी इसका सेयु तरह भविसे पोर्टल बिहार के किस दिले में ककूलत जल प्रपात है? आप्सने है नालंदा, आप्सन भी है कया, आप्सन सी है नवादा, आप्सन भी है लखी सराय, इसका सहीं तरह नवादा जूट उत्पादन में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? Option A है प्रधम Option B है द्वीदिय Option C है त्रीदिय Option D है चतूर्थ इसका सही उतर है द्वीदिय बीते दिन हमारे दौर पूछे के सवाल का आप लोग में से बहुत चारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सक्षन बॉक्स में लिकर दिया है आपके सेत्र में कौन सा मोबाइल नेटवर्क सबसे अच्छा काम करता है हमें कॉमेंट में लेकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम कबरों के साथ बने लहने के लिए देखते हैं भी हारी नुग और साज अगर आप यूटूप से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना अगर आप फेस्बूक से देख रहे हैं तो पेच को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद